हेलो स्टूडेंट्स, तो देखो बहुत दिन से आपको इंतजार होगा कि हमारा Class 12th का रिजल्ट किस तरीके से फॉर्मेशन किया जाएगा। और आज CBSE बोर्ड ने एक tabulation of mark Class 12th board examination का सुप्रीम कोर्ट में दिया है कि हम इस तरीके से ट्वेल्थ, Class 12th वाले बच्चों का रिजल्ट हम निकालना चाहते हैं। और सुप्रीम कोर्ट अभी तक देखो, अभी तक जो आ रहा है इन्फॉर्मेशन उसके हिसाब से वो मान चुके हैं कि इस तरीके से आपका जो रहेगा ये करेक्ट इन्फॉर्मेशन रहेगा, ठीक है। तो क्या रहेगा हम बता, मैं बताता हूँ आपको कि किस तरीके से वो प्रोसीजर करने वाले हैं। Class 12th का, Class 10th का कितना मार्क्स लेने वाले हैं, Class 11th का कितना मार्क्स लेने वाले हैं, Class 12th का कितना मार्क्स लेने वाले हैं, ठीक है। तो पहले मैं जो आपको बताऊंगा वो थ्योरी पोर्शन का बताऊंगा। थ्योरी का मतलब ये, ये है कि आपका देखो जैसे इंग्लिश का पेपर होता है तो 80-20 रहता है, और फिजिक्स, केमिस्ट्री और आपका जो बायोलॉजी का पेपर रहता है वो 70-30 मार्क का रहता है। तो इन्होंने बोला कि जो आपका Class 12th का जो ये था, आपका Class 12th का जो प्रैक्टिकल एग्जाम जो उन्होंने कंडक्ट करवाया था उसको आप एज it is direct के डायरेक्ट ले लीजिए, ठीक है। और ये जो पूरा प्रोसीजर जो चल रहा है वो आपका 70 मार्क्स में से चल रहा है, मतलब जो आपका थ्योरी मार्क्स जो रहता था उसके ऊपर चल रहा है आपका, ठीक है। तो थ्योरी मार्क को किस तरीके से कंसिडर करेंगे उसको हम डिस्कशन करते हैं। तो उनका ये कहना, देखो पहली बात उन्होंने ये बोला है कि जो आपका 10th में रहेगा ना, 10th का वो 30% लेने वाले हैं, और 10th में सारे subject का नहीं लेने वाले हैं। जो आपके टॉप 3 जो subject थे, टॉप 3 जो subject है जिनमें आपने ज़्यादा स्कोर किया था वो उसको लेंगे और उसका 30% कैलकुलेट करेंगे वो, ठीक है। तो Class 10th का आपका रहेगा 30%, Class 11th का भी रहेगा आपका 30%। यहाँ पर आपका टोटल subject लिया जाएगा, मतलब जो भी आप subject 11th में लिए थे टोटल subject यहाँ पे लिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे भी 3 subject लेने वाले हैं, यहाँ पर पूरा एज it is वैसे का वैसे ही रहेगा। Class 12th में क्या बोला उन्होंने, Class 12th में Class 12th का 40% रहेगा, मैं यहाँ लिख दिया हूँ। और ये आपका रहेगा यूनिट टेस्ट जो आपका स्कूल में हुआ था या फिर मिड टर्म जो हुआ था या फिर जो आपके प्री बोर्ड्स जो हुए थे उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ पर आपका 40% कंसिडर करने वाले हैं, ठीक है। आप बोलोगे सर आपको कैसे पता, तो देखो मैंने यहाँ पे पूरा यहाँ पे जो आपका दिया हुआ है उसी को मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे यहाँ पे देखो लिखा हुआ है for tabulation of marks for Class 12th board examination 2021, ठीक है। तो 2021 में किस तरीके से रहेगा टेबुलेशन ऑफ मार्क यहाँ पे बताया गया आपको, ठीक है। अब इसमें देखो क्या बोला गया आपको कि Class 12 जो है उसका देखो क्या लिया गया आपका marks based on unit test, mid term या फिर प्री बोर्ड एग्जाम का 40% है। Class 11 का कितना लिया गया आपका 30%, और ये जो रहेगा आपका फाइनल एग्जाम जो था उसके ऊपर डायरेक्ट ले लिया जाएगा, ठीक है ना। इसमें कोई आपका इधर उधर लेने वाले नहीं है, मतलब यूनिट टेस्ट के ऊपर नहीं लेने वाले हैं। जो अभी आपका फाइनल एग्जाम जो आपने दिए थे उसमें जो भी आपका 30% मार्क था उसको direct consider as it is करेंगे वो। Class 10th का इन्होंने बताया कि जो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है आपका बेस्ट 3 परफॉर्मिंग, ठीक है, जो भी आपके बेस्ट 3 परफॉर्मिंग subject जो थे उनको वो लेंगे टोटल 5 में से, और उसमें से वो आपका फिर 30% यहाँ पे कंसिडर करके जो भी आपका मार्क बनेगा उसके हिसाब से लेंगे। अब वो किस तरीके से रहेगा मैं आपको पूरा एज it is detail में बताता हूँ। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है असेसमेंट एंड इट्स कंपोनेंट्स किस तरीके से रहेगा। तो यहाँ पर देखो ये जो भी मैं आपको बता रहा हूँ पूरा थ्योरी मार्क का बता रहा हूँ, practical mark का मैंने आपको एज it is बता दिया कि वो एज it is वो सीधा ए टू जेड आपका उस तरीके से ले लेंगे, ठीक है। जैसे देखो आपका जो 70-30 का होता था, जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, देखो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो जो जिन लोगों का था उनका 70-30 का रहता है। 70 मतलब थ्योरी मार्क का रहता है सेवेंटी मतलब थ्योरी का रहता है और थर्टी मतलब आपका प्रैक्टिकल का रहता है। तो उन्होंने क्या बोला है कि जो प्रैक्टिकल जो रहेगा ना उसको आपको पूरा एज it is वैसे का वैसे उठा के रखना है, ठीक है। जो भी स्कूल वाले जो डेटा प्रोवाइड करेंगे वो रहेगा आपका प्रैक्टिकल का और वो टोटल आपका उस तरीके से एज इट इज आ जाएगा। लेकिन हम जिसकी बात कर रहे हैं वो किसकी बात कर रहे हैं, ये सेवेंटी मार्क्स का बात कर रहे हैं, सेवेंटी मार्क्स। तो सेवेंटी मार्क्स को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में, यहाँ पर देखो मैं आपको बताता हूँ। Class 10th का वो लेंगे थर्टी परसेंट, ठीक है, Class 10th का लेंगे थर्टी परसेंट। और ये देखो यहाँ पर देखो ये जो पहला वाला जो है ना ये आपको दिया हुआ है एट्टी ट्वेंटी वाला, मतलब ये एट्टी मार्क जो है ना ये थ्योरी का दिया हुआ है, यहाँ लिख देता हूँ मैं थ्योरी। और ये देखो ये वाला जो है ये प्रैक्टिकल का दिया हुआ है। जैसे आपका मैथ्स हो गया वो एट्टी ट्वेंटी पे चलता है, एट्टी ट्वेंटी मतलब एट्टी रहता है थ्योरी मार्क और ट्वेंटी रहता है practical मार्क। तो यहाँ पर उन्होंने पूरा कॉलम वाइज बना के दिया है कि एट्टी ट्वेंटी में किस तरीके से करना है, सेवेंटी थर्टी में किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है, सिक्सटी फोर्टी में किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है, क्योंकि कुछ पेपर आपके ऐसे भी रहेंगे जहाँ पर आपका सिक्सटी थ्योरी कंसिडर करते हैं, फोर्टी प्रैक्टिकल कंसिडर करते हैं, और कुछ पेपर ऐसे भी रहेगा जहाँ पर आपका फिफ्टी फिफ्टी कंसिडर करेंगे। फिफ्टी फिफ्टी का मतलब है कि आपका थ्योरी भी फिफ्टी रहेगा और प्रैक्टिकल एग्जाम भी आपका फिफ्टी रहेगा। और कुछ पेपर ऐसे भी रहेंगे जहाँ पर आपका थर्टी सेवेंटी रहेगा, थर्टी सेवेंटी मतलब थर्टी थ्योरी का मार्क रहेगा और सेवेंटी प्रैक्टिकल का रहेगा। तो यहाँ पर जितने भी पॉसिबिलिटी थे उन्होंने सब बता दिया है, मतलब पांच टोटल पॉसिबिलिटी है, तो पांच के पांच यहाँ पर पॉसिबिलिटी उन्होंने डिस्कशन किया यहाँ पे, ठीक है। अब कैसा बोला गया देखो Class 10th में वो थर्टी परसेंट बोले हैं, इसका मतलब है कि जब आप एट्टी वाला कैलकुलेट कर रहे हो, एट्टी जैसे आपका मैथ्स हो गया वो एट्टी ट्वेंटी पे चलता है, तो उसको कैसे लेंगे, वो Class 10th पे लेंगे थर्टी परसेंट, मतलब देखो एट्टी का अगर आप थर्टी परसेंट निकालोगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। Class 11th का भी थर्टी परसेंट निकालोगे तो एज it is में twenty four, twenty four mark आ जाएगा आपका, ठीक है ना। और जो आपका Class 12th रहेगा उसका वो फोर्टी परसेंट निकालने वाले हैं, तो फोर्टी परसेंट का मतलब कितना हो गया थर्टी टू। फिर अगर ये एट्टी में से निकाल रहे हो तो इसका प्रैक्टिकल कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी मार्क का, ठीक है, तो ट्वेंटी टू। तो देखो Class 12th का अगर आप देखोगे तो यहाँ पर देखो फोर्टी परसेंट यहाँ पर और ये प्रैक्टिकल का है, तो दोनों को अगर आप देखोगे तो थर्टी टू प्लस ट्वेंटी कितना हो गया फिफ्टी टू हो गया। तो Class 12th पे देखो कितना लिया गया फिफ्टी टू लिया गया। Class 12th पे कितना लिया गया फिफ्टी टू लिया गया। और Class 10th पे थर्टी परसेंट मतलब ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे देखो Class 10th का भी ट्वेंटी फोर है और Class 11th का भी ट्वेंटी फोर है, ठीक है। और ये दोनों का अगर आप ऐड कर दोगे तो कितना हो जाएगा आपका हंड्रेड मार्क आ जाएगा। मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूँ आपको, अगर आप मैथ्स का, मैथ्स का देख रहे हो तो Class 10th में अगर आपको Class टेंथ, Class 10th में अगर आपको मैथ्स में समझ लो एट्टी में से एट्टी था, ठीक है, तो आपको यहाँ पे ट्वेंटी फोर के ट्वेंटी फोर डायरेक्ट मिल जाएंगे। यहाँ पर, यहाँ पर जो है ना आपका ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फोर आपको डायरेक्ट मिल जाएगा आपको यहाँ पे, ठीक है, मैथ्स में। और Class 11th में भी समझ लो अगर, अगर आपको, अ, एट्टी मार्क का पेपर था और आपको पूरा फाइनल एग्जाम में आपको एट्टी में से एट्टी मिला, तो यहाँ पर भी आपको ट्वेंटी फोर में से ट्वेंटी फोर मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो रहेगा आपका Class 12th का, ये, ये भी एट्टी मार्क का था, तो जो भी आपने यूनिट टेस्ट, मिड टर्म या फिर प्री बोर्ड्स एग्जाम दिया है उसके हिसाब से कैलकुलेट करेंगे। और समझ लो यहाँ पर भी आपको पूरा फुल मार्क है, तो क्या करेंगे यहाँ पर भी आपको थर्टी टू मिल जाएगा और बोर्ड में भी समझ लो आपको फुल मार्क है तो ट्वेंटी, तो पूरा ये हो गया आपका फिफ्टी टू, समझ में आ रहा। तो आपको फिर हंड्रेड में से हंड्रेड मिल जाएगा, इस तरीके से रहेगा। लेकिन अगर आप समझ लो Class 10th में अगर आपको सेवेंटी है, सेवेंटी मार्क है मैथ्स में, तो क्या करेंगे वो सेवन मतलब थर्टी परसेंट लेंगे सेवेंटी मार्क का, तो कितना हो जाएगा आपका, उस तरीके से कैलकुलेट कर लेंगे आपका, ठीक है। तो कितना आ जाएगा आपका ट्वेंटी वन आ जाएगा। मतलब Class 10th में आपको ट्वेंटी फोर मैक्सिमम मार्क्स है, इससे ज़्यादा आप ला नहीं पाओगे। और अगर आपको सेवेंटी मार्क मिला हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपको ट्वेंटी वन मार्क मिलेगा आउट ऑफ ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से खुद कैलकुलेट कर सकते हो अपने 12th के बोर्ड एग्जाम के मार्क्स, वो अपने घर में आप जिस तरीके से बता रहा हूँ उस तरीके से कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो मैथ्स का, इंग्लिश का भी एट्टी ट्वेंटी का रहता है, हिंदी जिन लोगों का होगा उनका भी इस तरीके से रहता है। और जो आपका सेवेंटी थर्टी रहता है, मेन तो आपका सेवेंटी थर्टी वाला ही है, क्योंकि इसमें फिजिक्स भी आएगा, केमिस्ट्री भी आएगा, बायोलॉजी भी आएगा। तो इसमें कैसा रहेगा देखो सेवेंटी और यहाँ पर देखो थर्टी है, तो सेवेंटी का अगर आप थर्टी परसेंट निकालोगे तो कितना हो गया ट्वेंटी वन, मतलब आप Class 10th में मैक्सिमम मार्क जो है वो ट्वेंटी वन ही है आपके पास, उससे ज़्यादा नहीं रहेगा आपके पास, ठीक है। Class 11th में भी आपको ट्वेंटी वन मार्क रहेगा, तो यहाँ पे देखो ट्वेंटी वन लिखा हुआ ही है। और Class 12th में अगर आप थर्टी, सेवेंटी मार्क का फोर्टी परसेंट निकालोगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट मार्क आ जाएगा। और प्रैक्टिकल एग्जाम में फिर कितना हो गया आपका थर्टी, तो थर्टी प्लस ट्वेंटी एट कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी एट आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो फिफ्टी एट और ये ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन, तो कितना हो गया फोर्टी टू, तो मैं, अ, टोटल मार्क कितना हो गया आपके हंड्रेड। अब ये ट्वेंटी वन जो है Class 10th का ये मैक्सिमम मार्क है, अब इसमें से आपको जितना भी मिलेगा उस तरीके से आपको मिल जाएगा। समझ लो सत्तर मार्क का आपका पेपर था, ठीक है, सत्तर मार्क वो ले रहे हैं ना यहाँ पे, तो Class 10th में समझ लो आपको सत्तर मार्क का ही पेपर हुआ, उसमें आप, आपको समझ लो सिक्सटी मार्क मिला है आपको, ठीक है, सिक्सटी मार्क मिला है। तो साठ का अगर आप थर्टी, थर्टी परसेंट निकालोगे तो कितना हो जाएगा एटीन मार्क हो जाएगा आपको, समझ में आ रहा। तो ट्वेंटी वन में से आपको कितना मिला फिर एटीन मिल गया। Class 11th में भी समझ लो आपको से-, सेवेंटी मार्क का पेपर हुआ, सिक्सटी मार्क मिला है, तो वहाँ पर भी आपको कितना मार्क मिल जाएगा एटीन मार्क मिल जाएगा, ठीक है। तो मैक्सिमम मार्क यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ ये ट्वेंटी वन है, इसमें से आपको जो भी मिलेगा उस तरीके से मिलेगा। ट्वेंटी वन में से मैक्सिमम आपका ट्वेंटी वन ही है, किसी को ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव इस तरीके से नहीं मिल सकता यहाँ पे, ठीक है ना। तो twenty one, twenty one, forty two और ये आपका फिफ्टी एट, इस तरीके से आपका आएगा हंड्रेड मार्क। तो ये यहाँ पर देख रहे होंगे कि आप जो आपका जो बोर्ड मार्क, मतलब जो आपका प्रैक्टिकल एग्जाम के जो मार्क्स है, ये बहुत ज़्यादा मायने रखेगा, क्योंकि आपका एज इट इज डायरेक्टली यहाँ पर ऐड हो रहा है, ठीक है। कुछ एग्जाम ऐसे भी रहते हैं, अ, CBSE में जो सिक्सटी फोर्टी पे चलता है, तो सिक्सटी फोर्टी का भी सेम टू सेम वही प्रोसीजर है जो मैं आपको सेवेंटी थर्टी सेवेंटी और एट्टी मार्क का बताया हूँ, तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। कुछ लोगों का फिफ्टी फिफ्टी का भी रेशियो होगा जिसमें प्रैक्टिकल आपका फिफ्टी का होगा और थ्योरी एग्जाम आपका फिफ्टी का होगा, तो वो भी आपका इस तरीके से वो कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो टोटल यहाँ पर देखो पाँच है और टोटल पाँच पॉसिबिलिटी ही है CBSE वालों के पास जो इन्होंने यहाँ पर इस तरीके से प्रोवाइड करके रखा है, ठीक है। तो ये रहेगा आपका पूरा असेसमेंट का मार्क कि किस तरीके से आपका मार्क्स कैलकुलेट करना है और आप अपने घर में बैठ के इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो। ये वाला जो कॉलम है ये पूरा थ्योरेटिकल मार्क्स का है, वेरियस ऑप्शन का, और ये आपका प्रैक्टिकल मार्क का है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और नीचे में हम देख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है इसमें। तो एक चीज़ यहाँ पर देखो, और तो ये जो है आपका यहाँ तक आया आपका लास्ट में, ठीक है। तो आप इस तरीके से कैलकुलेट कर लीजिएगा। इसके ऊपर में जो भी आपका बना हुआ है, मैं आपको नीचे में भी दिखा देता हूँ कुछ दिया हुआ है क्या इसमें, कंप्यूटेशन ऑफ थ्योरी मार्क्स। यहाँ पे देखो जो आपको बताया वो वही उन्होंने यहाँ पे लिखा है कि Class 11 का किस तरीके से लिया जाएगा, final theory exam in respect subject. Class 11 का मैंने आपको बता दिया हूँ। Class 10th का जो था आपका फाइनल जो एग्जाम था उसमें से ती-, पाँच में से कोई तीन subject लिया जाएगा, उस तरीके से वो कंसिडर करेंगे आपका, ठीक है। और Class 12 का मैंने आपको बता दिया है कि जो भी आप दिए हो यूनिट टेस्ट हो गया, मिड टर्म हो गया, प्री बोर्ड हो गया, उस तरीके से। और जो आपका बोर्ड क्या बोलते हैं आपका प्रैक्टिकल का जो मार्क्स था वो एज इट इज़ पूरा का पूरा एज इट इज़ वैसे का वैसा ही जिस तरीके से अपलोड करेंगे स्कूल वाले उस तरीके से बोर्ड वाले कंसिडर कर लेंगे, ठीक है। और ये जैसे ही आपका CBSE वालों ने अपलोड किया है सेम प्रोसीजर मेरे ख्याल से जितने भी आपके स्टेट एग्जाम्स है, जैसे आपका महाराष्ट्र का हो गया, गुजरात का हो गया, राजस्थान का हो गया, यूपी का हो गया, जितने भी आपके स्टेट एग्जाम्स है सेम उन लोगों का भी सेम टू सेम यही प्रोसीजर रहने वाला है, ठीक है ना। तो देखते हैं आप आगे क्या होता है, लेकिन एक तरीके से आपका डेटा आ चुका है तो हम इस तरीके से इसको कंसिडर कर सकते हैं।